Hello my dear friends, my name is Harshpreet Kaur and today we are going to complete the chapter number one जिसका लास्ट टॉपिक रह गया था Arms Control Treaties. आर्म्स का मतलब होता है वेपन्स। तो यूएस और यूएसएसआर ने कई ऐसी ट्रीटीज एग्रीमेंट साइन किए थे जिसकी वजह से वो वेपन की प्रोडक्शन को जो है वो कंट्रोल करना चाहते थे। ठीक है, इसमें मेनली चार ट्रीटीज होती हैं। नंबर वन ट्रीटी है एलटीबीटी, सेकंड है एनपीटी, सॉल्ट एंड स्टार्ट। ठीक है, ये चार हैं। देखिए जो सबसे फर्स्ट वाली है वो है एलटीबीटी, फुल फॉर्म है इसकी limited test ban treaty. Test आपको पता है कि न्यूक्लियर वेपन्स का जो है टेस्ट किया जाता है, ठीक है, ये देखने के लिए कि वो कितने ज्यादा अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं। तो इस एलटीबीटी ने क्या किया, इन टेस्ट पर बैन लगाया। ठीक है, स्पेसिफिक किया इन्होंने, क्या कहा लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी ने कि जो न्यूक्लियर वेपन का टेस्ट है, ठीक है, उसे जो है बैन कर दिया गया इन थ्री स्फीयर्स। ठीक है, आउटर स्पेस में नहीं करना कोई भी टेस्ट, अंडर वाटर नहीं करना और एटमॉस्फेयर में नहीं करना। ठीक है, अब देखिए ये किस किस ने साइन किया था, तीन मेनली ग्रुप्स ने साइन किया, एक था यूएस, यूके और थर्ड है आपका यूएसएसआर। याद कैसे कर सकते हैं, थ्री you ने साइन किया था ये, ठीक है, तीन यू ने। तो पहला यू है यूएस, सेकंड है यूनाइटेड किंगडम्स, थर्ड you है यूएसएसआर। ठीक है, तो थ्री, अब आपको पता चल गया थ्री you ने किया है, तो अब आप कैसे लर्न कर सकते हो कि कब ये ट्रीटी को साइन किया गया, that was in nineteen, ठीक है, नाइनटीन तो फिक्स्ड रहेगा। पहले आप लिखोगे थ्री, उससे, आ, उससे भी पहले आप लिख दोगे सिक्स, ठीक है, उसका डबल। तो 1963 के अंदर तीन हमारे ग्रुप्स ने साइन की एलटीबीटी। कहां पर साइन किया गया, मॉस्को के अंदर। उसके बाद देखिए आपका अगली जो ट्रीटी है वो है एनपीटी, इसकी फुल फॉर्म है nuclear non proliferation treaty. Proliferation का मतलब होता है बहुत ज्यादा मल्टीप्लाई करना किसी भी चीज का। तो यहाँ पर ये कौन सी चीज की बात की जा रही है, न्यूक्लियर बॉम्ब्स की बात की जा रही है। तो इस ट्रीटी के तहत क्या हुआ कि इन्होंने फिक्स कर दिया कि ये जो, अ, आपकी प्लोरिफरेशन है ना, इसे आप खत्म करोगे, मतलब आप मल्टीप्लिकेशन को खत्म करने वाले हो। कौन से वेपन्स की, न्यूक्लियर वेपन्स की। अब देखिए एनपीटी में क्या है, it is about कि इन्होंने फिक्स कर दिया कि न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स जो हैं, कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जिन्होंने फर्स्ट जनवरी 1967, ठीक है, 63 में एलटीबीटी और 67 से पहले जो है कई ऐसी न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स हैं जिन्होंने न्यूक्लियर बॉम्ब्स को प्रोड्यूस भी किया है और टेस्ट भी किया है। उनके अलावा जो लोग हैं, ठीक है, उनके अलावा जो भी कंट्रीज हैं, देखो इनसे पहले मतलब 1967 फर्स्ट जनवरी से पहले पहले जिन्होंने प्रोड्यूस कर लिया, टेस्ट कर लिया, सिर्फ वो कंट्रीज क्या करेंगी, न्यूक्लियर वेपन रख सकती हैं, और उनके बजाय जिन्होंने आज तक प्रोड्यूस और टेस्ट नहीं किया इस डेट के पहले वो जो है अब न्यूक्लियर वेपन्स नहीं रख सकती। तो आप देख सकते हो कि इन्होंने क्या कर दिया अपने आप को ज्यादा वो पावरफुल बनाने के लिए कि हमने तो टेस्ट कर रखा है, हम क्या करेंगे, दुनिया को हम वीक बना बना देंगे। तो ये ट्रीटी काफी मतलब लोग इसकी क्रिटिसिज्म करते हैं, ठीक है। तो अब क्या हुआ, 1968 में इसे साइन किया गया। किसने साइन किया? बफूक ने। B for Britain, F for France, U for US, U for USSR and C for China. बफूक ने एनपीटी को साइन किया। कहां पर किया? एलएमडब्ल्यू में। देखो ये क्या चाह रहे हैं, अपने आप को ज्यादा स्ट्रांग बनाना चाह रहे हैं। तो आप क्या लिख सकते हो कि ये एलएमडब्ल्यू एक नई टाइप की कार है, तो एलएमडब्ल्यू में ये साइन हुई है, ठीक है, लंदन, मॉस्को एंड वॉशिंगटन में। अब देखिए कब साइन हुई है? फर्स्ट जुलाई को, ठीक है, फर्स्ट जुलाई 1968 के अंदर। 63 में एलटीबीटी, 67 का डेट फिक्स किया था कि इससे पहले 68 के अंदर साइन कर दी गई और 1995 के अंदर इसे अनलिमिटेडली एक्सटेंड भी कर दिया गया। उसके बाद देखिए अगली ट्रीटी पर चलते हैं, वो है सॉल्ट। सॉल्ट का देखिए स्ट्रैटेजिक आर्म्स लिमिटेशन टॉक्स, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है S A L T SALT, ठीक है, स्ट्रैटेजिक आर्म्स लिमिटेशन टॉक्स। उसके बाद स्टार्ट भी यहीं से देख लेते हैं, स्ट्रैटेजिक सेम आर्म्स, फिर रिडक्शन आ जाएगा और उसके बाद ट्रीटी आएगा। ये बातचीत बहुत टाइम के लिए चली थी, ये सीधा ट्रीटी थी, ठीक है। तो स्टार्ट स्ट्रैटेजी का टी भी ले लिया इन्होंने यहाँ पर और S T A R T start, strategic arm reduction treaty, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं पहले सॉल्ट के बारे में। देखिए सॉल्ट क्या था। सॉल्ट के अंडर दो ट्रीटी साइन की गई थी, मतलब दो बारी जो है ये स्ट्रैटेजिक टॉक्स हुई थी, ठीक है। नंबर वन जो है वो कब हुई थी? 1969 के अंदर। देखिए अभी अभी आपने पढ़ा 68 के अंदर एनपीटी हुई है, उसके एक साल बाद क्या हो जाएगा आपका सॉल्ट फर्स्ट की टॉक जो है वो शुरू हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, देखिए ये ये जो है वो मॉस्को में साइन की गई है, ठीक है। आपने पढ़ लिया एलटीबीटी मॉस्को में है और सॉल्ट वन भी मॉस्को में साइन की गई है, ठीक है। अब देखिए जो किस किसने साइन किया है इसे, नंबर वन जो है वो सोवियत यूनियन के आपके लीडर हैं, ठीक है। सॉल्ट वन और सॉल्ट टू में दोनों में सोवियत यूनियन के जो लीडर हैं वो सेम रहने वाले हैं, लियोनिड ब्रेजनेव, लियोनिड ब्रेजनेव, ठीक है। इसमें एल आ रहा है ना, तो आप लियोनिड ब्रेजनेव याद रखोगे कि सॉल्ट में एल आता है तो सोवियत यूनियन का आपका लियोनिड ब्रेजनेव थे एक साइड पर। दूसरी साइड पर कौन है? ये तो हो गया आपके यूएसएसआर के लीडर, यूएस के प्रेसिडेंट थे, ठीक है, रिचर्ड निक्सन पहली में थे और जिमी कार्टर जो हैं वो अगली वाली टॉक्स में इन्होंने अपना मतलब गए थे, ये बातचीत की थी इन्होंने। तो जो पहली वाली सॉल्ट टॉक है जो कि 1969 के अंदर स्टार्ट की गई थी नवंबर में, उसके अंदर क्या क्या किया गया? एक तो एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटी जो है वो साइन की गई, एबीएम ट्रीटी भी बोलते हैं, और एक इंटरिम एग्रीमेंट साइन किया गया। इंटरिम एग्रीमेंट में क्या था कि स्ट्रैटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स हैं आपकी कहीं, ठीक है, उन्हें जो है हम लिमिट करने वाले हैं, ठीक है। इंटरिम एग्रीमेंट में था स्ट्रैटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स को हम खत्म करेंगे, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड वाली है वो कहां पर साइन हुई है? वियना में, ठीक है। वियना में साइन हुई है, जिमी कार्टर यूएस की तरफ से थे, लियोनिड ब्रेजनेव जो है वो सोवियत यूनियन की तरफ से। और इसमें भी सेम चीज था कि स्ट्रैटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स को हमने रिड्यूस करना है, लिमिट करना है। तो आशा है कि इतना क्लियर हो गया हो। एलटीबीटी मॉस्को में हुई है 1963 के अंदर साइन। एनपीटी जो है वो कहां पर साइन हुई है? एलएमडब्ल्यू के अंदर। कब हुई है? 1968 के अंदर। सॉल्ट जो है वो 69 के अंदर फर्स्ट हुआ है, 72 के अंदर जो है सेकंड हुआ है, ठीक है। और ये मॉस्को में और सेकंड वाली कहां पे है? वियना में हुई है। तो आगे एक रह गई है, वो पढ़ लेते हैं। अब हम कर रहे हैं स्टार्ट वाली, जो आपकी START means strategic arm reduction treaty जो है वो ये भी मॉस्को में साइन की गई है, तो याद हो जाएगा मॉस्को में स्टार्ट है, ठीक है। सॉल्ट फर्स्ट मॉस्को में है, आपकी एलटीबीटी कहाँ पे है? मॉस्को में है। अब देखिए जो फर्स्ट है आपकी स्टार्ट, मतलब दो ट्रीटीज हुई हैं, स्टार्ट वन स्टार्ट टू। जो स्टार्ट वन है वो जो है वो 1991 के अंदर की गई है, ठीक है, और ये जो है टू 1993 के अंदर हुई है, ठीक है। 1995 के अंदर क्या हुआ था? एनपीटी को बिल्कुल ही इन्फिनाइटली एक्सटेंड कर दिया गया था, ठीक है। तो दो साल का फर्क है इन सभी में। अब देखिए इधर से यूएस पहले के कौन था सेम सॉल्ट में? आपके सोवियत यूनियन के लीडर जो थे लियोनिड ब्रेजनेव वो सेम थे। यहाँ पर यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं वो सेम होने वाले हैं, George Bush senior, George Bush senior दोनों start one and start two के अंदर सेम थे, ठीक है। अब देखिए आपका यूएसएसआर से पहले मिखाइल गोर्बाचेव थे, ठीक है। जुलाई 1991 के अंदर स्टार्ट को साइन किया गया था, तो आप देख सकते हो कि दिसंबर में डिसइंटीग्रेट करेगा, तो अभी तो ये यूएसएसआर ही है। तो यूएसएसआर के लीडर मिखाइल गोर्बाचेव ने स्टार्ट वन को जो है साइन किया था with US president George Bush senior. उसके बाद जनवरी 1993 के अंदर George Bush senior US के जो प्रेसिडेंट थे, उन्होंने मिलकर with Russia's president Boris Yeltsin इनके साथ जो है ये स्टार्ट टू को साइन किया था। इन दोनों का भी मेन ही ओपिनियन था कि हमें स्ट्रैटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स को लिमिट करना है, कम करना है, ठीक है। तो ये थे आपकी ट्रीटीज। I hope आपको क्लियर हो गई हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल then bye bye.